A very good morning day students, बच्चो आज हमें class first subject English और आज का हमारा topic क्या है बच्चो आज का हमारा topic है fill in the blanks to complete the words पेज नमबर बच्चो आप भी अपनी book का 11 पेज नमबर निकालिए और आज हमें क्या करना है fill in the blanks to complete the words जैसे हमें पे कुछ blanks दी हमें उने fill करना है और एक complete word बनाना है जैसे a, p, p, l दिया है तो हमें इसको word बनाना है तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे a, p, p, l, e, हम यहाँ पे e लिखेंगे तो आप भी अपनी copy पे e लिखेंगे यहाँ बन गया apple, apple मने save तो यह word बन गया ऐसे यहाँ पर बच्चो नेक्स्ट है आपका A-N-A-N तो यहाँ पर जब हम A-N-T लिखेंगे तो यह बन जाएगा Ant, Ant मनें चीन-T तो यहाँ पर क्या लिखा है? यहाँ पर A लिखा है उसके बाद blank है R-O-P-L-A-N-E यह बनेगा A-E A-E-R-O-P-L-A-N-E ऐसे यहाँ पर B-R है और हमें यहाँ पर क्या लिखेंगे? हम यहाँ पर U लिखेंगे तो यह बन जाएगा B-R-U-S-H-Brush ठीक है बच्चो? ऐसे यहाँ पर B-O है तो हम इसको word बनाना है B-O blank में हम जब हम X लिखेंगे तो यह बन जाएगा box ऐसे यहाँ पर B blank है यहाँ पर O-T-H-E-R यहाँ पर हम क्या लिखेंगे? यहाँ पर हम R लिखेंगे बन जाएगा brother, brother मने भाई B-R-O-T-H-E-R brother ऐसे यहाँ पर C-A है फिर blank है हमें इसे word बनाना है तो बच्चो आप भी सोचिए क्या लिखेंगे हम यहाँ पर very good हम यहाँ पर cat लिखेंगे बन जाएगा cat cat मने Billy C-A-T cat ऐसे यहाँ पर C-O है हमें इसे word बनाना है blank है यहाँ पर हम यहाँ पर लिखेंगे W बन गया C-O-W cow ऐसे यहाँ पर C-L यहाँ पर हम क्या लिखेंगे O C-L-O-C-K clock clock मने घड़ी ऐसे यहाँ पर D-O है हम यहाँ पर G लिखेंगे बन जाएगा dog I hope आप भी अपनी book पर लिख रही होंगे ऐसे यहाँ पर D-O blank है फिर O है फिर R है यहाँ पर हम लिखेंगे O D-O-O door door मने दरवाजा ऐसे यहाँ नेक्स्ट है आपका U-S-T-B-I-N इसे हमें वर्ड बनाना है तो पहले हम क्या लिखेंगे यहाँ पर हम लिखेंगे D यानि की dustbin उसके बाद यहाँ पर G-G लिखा है तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे हम यहाँ पर लिखेंगे E बन गिया एग उसके बाद नेक्स्ट है तो यहाँ पर E लिखा है फिर B-L-E फिर G-L-E है तो यहाँ पर क्या आएगा A आएगा बन जाएगा Eagle E-A-G-L-E Eagle बन गया न वर्ड ऐसे यहाँ पर F है फिर blank है T-H-E-R तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे A F-A-T-H-E-R Father तो यहाँ पर F-L-O-W फिर blank है फिर R है हम यहाँ पर क्या लिखेंगे हम यहाँ पर लिखेंगे E Flower F-L-O-W-E-R Flower फिर यहाँ पर क्या है बच्चो G फिर blank है R-L वर्ड क्या बनेंगा यह Girl G-I-R-L Girl ऐसे यहाँ पर G फिर blank है यहाँ पर A-P-E-S तो यहाँ पर क्या लिखेंगे हम यहाँ पर हम A-G-R लिखेंगे Grapes Grapes बने अंगूर G-R-A-P-E-S Grapes तो बन गये यह भी वर्ड तो बच्चो आज हमने कहां तक किया Grapes तक तो I hope यह आपको अच्छी तरह से समझाया होगा यह आप अपनी बुक पे भी लिखना फिल करना बुक पे भी और अपनी नोट बुक पे भी आप यह साफ साफ लिखोगे पहला Apple, Ant, Aeroplane Brush, Box, Brother Cat, Cow, Clock Dog, Jore, Dustbin Egg, Eagle, Father Flower, Girl, Grapes तो आज हमने यहां तक किया तो कल हम बाकी का करेंगे ओके ठेक किया झाल झाल मुत कि अवाउड़